हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू मंजुलाज रेसिपी आज मैं आपके लिए एक और नई रेसिपी लेकर आए हूँ अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर करिएगा और चैनल बेगर नए हैं तो उसे सस्क्राइब जरूर कर लीजेगा आज मैं आपके लिए वेट लॉस र पानी डाल लेंगे अब हम इसमें चीया सीट्स डालेंगी चीया सीट्स मैं इसमें डेड़ चम्मस डालूंगी इसका स्वाद बिल्कुल रसमलाई जैसा आता है आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं और इसमें हमें कोई कोकिंग की जरूत भी नहीं पड़ेगी तो उसके आएगा और इलाइची से इसमें खुश्बू भद अच्याएगी अब हम इसे राद भर भीगो कर रख देंगे और हम इसको फ्रेज में भीगो कर रखेंगे तो यह देखे मैंने फ्रेज में राद भर भीगो लिया अगर आप राद भर नहीं भी भीगो रहे हैं तो आप कम से कम साथ से आठ घंटा इसको भिगो कर रखिए तो ये देखिए हमारे ची असी इस बिलकुल फूल कर तयार हो गए है अब मीठे के लिए हम इसमें शहट डालेंगे आप चाहें तो इसमें गुड़ भी डाल सकते हैं गुड़ का चूरा या फिर इसमें शुगर फ्री भी डा सकते हैं कुछ भी डाल लेजिए मैंने इसमें सहट डाला है अब बस ये हमारी तैयार हो गई है अब इसे सर्व करते समय हम कुछ टुकड़े के लेंगे उन्हें काटके स्लाइस में डाल लेंगे और उसके बाद जो हमने पूडिंग बनाई है चिया सीट्स की उसको हम इसमे डाल कर सर्व करेंगे ये बहुत ज्यादा टेस्टी होती है और इसमें कोई हमें कोकिंग नहीं करनी है ये वेट लॉस के लिए बहुत बढ़िया है आप इसे रात को बनाईए और इसे सुबब ब्रेकफास में आप ले सकते हैं बस एक गिलास से ही आपका पेट फुल हो जा ऑए और न room बादाम को इसके ऊपर हम डाल देंगे और बादाम से और जाड़ा टेस्टी हो जाती है है अब हम इसमें थोड़ा सा केसर के धागे एक दोपर से ड्रग देंगे तो ये देखने में जितनी farther लग रही है उतनी खाने में टेच्टी है और हेल्डी रेसिपी है व सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए लाइक कीजिए और रेसिपी अगर पसंद आई तो कमेंट करके बताईए कि आपको कैसी लगी थैंक यू फो वाचिंग